हमारे देश भारत की जानी मानी मसाला कंपनियों MDH और एवरेस्ट के कुछ मसालों को सिंगापुर और हांगकांग में बैन कर दिया गया है, क्योंकि इन मसालों में एथिलीन ऑक्साइड की क्वांटिटी जितनी होनी चाहिए उससे ज़्यादा बताई जा रही है। यह एक ऐसा केमिकल है जिससे शरीर में कैंसर पैदा हो सकता है और इससे शरीर को कई और भी नुकसान हो सकते हैं। आइए जानते हैं इस खतरे के बारे में आज की इस वीडियो टेप में। तो चलिए आज की इस वीडियो टेप को प्ले करते हैं। तो दोस्तों, सिंगापुर और हांगकांग में भारत के मसालों की क्वालिटी पर सवाल उठे हैं। क्वालिटी से जुड़ी कमियों को देखते हुए सिंगापुर और हांगकांग में MDH और एवरेस्ट के चार मसालों को बैन कर दिया गया है। और वो चार मसाले हैं MDH का मद्रास करी पाउडर, MDH का सांभर मसाला, MDH का करी पाउडर और एवरेस्ट का फ़िश करी मसाला। वाणिज्य मंत्रालय ने सिंगापुर और हांगकांग में भारतीय दूतावासों को प्रतिबंध के कारणों से जुड़ी एक डिटेल रिपोर्ट भेजने का निर्देश दिया है। और सिंगापुर और हांगकांग के फ़ूड सेफ्टी रेगुलेटर का आरोप है कि MDH और एवरेस्ट के इन चार मसालों में कीटनाशक एथिलीन ऑक्साइड की जितनी मात्रा होनी चाहिए, उससे ज़्यादा मात्रा है। आइए समझें आखिर एथिलीन ऑक्साइड है क्या और यह कितना बड़ा खतरा है। एथिलीन ऑक्साइड कई इंडस्ट्री में यूज़ होने वाला केमिकल है। यह एक कैंसर पैदा करने वाला केमिकल है, जिससे महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर का खतरा बढ़ सकता है। साथ ही यह दिमाग, डीएनए और नर्वस सिस्टम तक को नुकसान पहुँचा सकता है। कमरे के टेम्परेचर पर एथिलीन ऑक्साइड एक मीठी गंध वाली ज्वलनशील रंगहीन गैस है। इसका यूज़ दूसरे केमिकल्स को बनाने में भी किया जाता है। साथ ही यह केमिकल कीटाणुनाशक और स्टरलाइजिंग एजेंट के रूप में भी काम आता है। अब बात करें कि एथिलीन ऑक्साइड कितना खतरनाक हो सकता है तो अमेरिका की नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पर लिखी जानकारी के मुताबिक एथिलीन ऑक्साइड की डीएनए को नुकसान पहुँचाने की क्षमता इसे प्रभावी स्टरलाइजिंग एजेंट बनाती है, लेकिन यह कैंसर पैदा करने के लिए भी जिम्मेदार है। एथिलीन ऑक्साइड इंसानों के शरीर में सांस के रास्ते से पहुँच सकता है। तो बात करें कि इससे किस तरह की दिक्कतें हो सकती है तो International Agency for Research on Cancer यानी आईएआरसी और अमेरिकी पर्यावरण संरक्षण एजेंसी यानी ईपीए एथिलीन ऑक्साइड को इंसानों के लिए कैंसर का एक कारण मानती है। ईपीए के मुताबिक इस केमिकल का थोड़े समय के लिए संपर्क ह्यूमन नर्वस सिस्टम को प्रभावित कर सकता है।
इससे डिप्रेशन या आंखों में जलन हो सकती है। लंबे समय तक इसके संपर्क में रहने से आँखों, त्वचा, नाक, गले और फेफड़ों में जलन हो सकती है। दिमाग और नर्वस सिस्टम को भी नुकसान हो सकता है। ईपीए का कहना है कि कुछ सबूत दिखाते हैं कि ethyleneoxide के सांस के द्वारा संपर्क में आने से महिला मजदूरों में गर्भपात के केसेस मिल सकते हैं। ईपीए की रिपोर्ट के मुताबिक जानवरों में इस गैस से प्रजनन से जुड़े प्रभाव देखे गए हैं, जिसमें उनके शुक्राणु के कंसंट्रेशन में कमी देखी गई है। यूएस नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट के मुताबिक ethyleneoxide से लिम्फोमा और ल्यूकेमिया हो सकता है। इसके अलावा यह पेट और स्तन का कैंसर कर सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।